Hello friends, my name is Sandeep and welcome back to my YouTube channel Right to Know. और आज के video में हम बात करने वाले हैं ESIC में आधार लिंकिंग को लेके और लिंक करेंगे मेंबर और उसके डिपेंडेंट्स के आधार को उनके ESIC के साथ। तो इस video में बने रहिएगा और एंड तक देखिए कि एग्जैक्टली uh, कैसे आप अपने और अपने डिपेंडेंट्स का जो आधार नंबर है वो आप कैसे लिंक कर सकते हैं। तो उसके लिए चलिए चलते हैं मेन स्क्रीन पर और यहाँ पर आप देखेंगे जब जो पोर्टल जब ओपन करते हैं आप तो यहाँ पर सेकंड लास्ट एक ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, Aadhaar seeding for IP and dependents. ये जो है एम्प्लॉयर का पोर्टल है। तो यहाँ पर हम जब इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आधार सीडिंग का एक अलग पेज यहाँ पर आपको देखने को मिलता है और यहाँ पर हमें उस पर्टिकुलर एम्प्लॉय का जो इंश्योरेंस नंबर है वो डालना है और उसे हम सर्च करेंगे। तो ये इन्फॉर्मेशन एम्प्लॉयर के लिए है और साथ के साथ अगर एम्प्लॉय को इस video को देख रहा है तो वो भी इस स्टेप्स को यहाँ पर फॉलो कर सकता है अपने पोर्टल पर। और जैसे ही हम यहाँ पर उस एम्प्लॉय के जो आईपी नंबर को हम जब सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर उस उसकी फैमिली डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर एक्शंस में आपके सामने दो ऑप्शंस नज़र आ रहे हैं। Click here to seed Aadhaar, यानी कि ये एम्प्लॉय का है, आप रिलेशनशिप में स्टेटस पढ़ेंगे सेल्फ का है और उसके नीचे स्पाउस का। तो जब आप सेल्फ वाले पे क्वेश्चन, आप सेल्फ वाले जो ऑप्शन है उस पर आप जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने नीचे दिए गए पेज के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक जो है पेज ओपन होएगा, जहाँ पर हमें उसका आधार कार्ड नंबर डालना है और चेक बॉक्स पर क्लिक करना है। आपके आधार लिंकिंग मोबाइल नंबर पर यहाँ पर एक ओटीपी जो है वो चला जाएगा और उसको ओटीपी को यहाँ पर सबमिट करने के बाद आपका जो आधार है वो आपके आईपी यानी कि आपके ESIC number के साथ लिंक हो जाएगा। तो ऊपर आप देख सकते हैं कि जो एम्प्लॉय है उसका आधार स्टेटस आ रहा है नीड टू सीड, यानी कि अभी सीड करने की जो है अभी ज़रूरत है। तो जैसे ही हम यहाँ पर अभी ओटीपी जो हम यहाँ पर सबमिट करेंगे तो आप उसे वैलिडेट करते हैं तो उस पर जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर आधार डिटेल वैलिडेट सक्सेसफुली का एक ऑप्शन यानी कि आपको एक मैसेज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। साथ के साथ आभा डिक्लेरेशन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, यानी कि आपका आधार लिंकिंग के साथ साथ आपका जो आभा डिटेल है जनरेट वो भी सक्सेसफुली हो जाती है। और अभी आप यहाँ पर अपर में जो है स्टेटस चेक करते हैं तो देखेंगे कि यहाँ पर जो है वो वेरीफाइड हो चुका है। तो इसी अकॉर्डिंग हमें जो इनके स्पाउस हैं यानी कि रिलेशनशिप जो स्पाउस चेक करेंगे तो यहाँ पर स्पाउस का जो हमें आधार जो है वो अभी सीड करना है, तो उस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पर एम्प्लॉय की जो आपके जो डिपेंडेंट्स हैं उनकी जो यहाँ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। और उसके बाद हमें उनका यानी कि इनके जो स्पाउस है उसका हमें यहाँ पर जो है वो आधार नंबर डालना है और उसके बाद हमें यहाँ पर जो चेक बॉक्स पर क्लिक करने के बाद गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही यहाँ पर इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जो आईपी है उनकी जो स्पाउस है उनके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी चलाएगा जो आधार लिंकिंग होना चाहिए, और उसे जब हम वैलिडेट करेंगे तो सेम चीज़ यहाँ पर आपको ये सब देखने को मिलेगा। एक और चीज़ कि जब आप यहाँ पर ये वेरीफाई करेंगे, अगर कोई भी डिटेल आपकी अगर मिसमैच आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी तो आपको इस अकॉर्डिंग पेज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि detail in ESIC and detail in UIDAI, यानी कि आपके आधार कार्ड पे आपकी डिटेल्स क्या है। तो यहाँ पर इनकी वाइफ की जिस पे जो डेट ऑफ बर्थ है वो मिस्टेक है और यूआईडी में मतलब आधार कार्ड पे कुछ और है। तो हमें कुछ नहीं करना, हमें चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और जो आभार डिक्लेरेशन है उस पर हम चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड कर देंगे। तो जैसे ही आप प्रोसीड करते हैं तो इनकी जो करेक्ट डेट ऑफ बर्थ है उसकी रिक्वेस्ट जो है इनके जो नियरेस्ट ESIC जो ब्रांच ऑफिस है वहाँ पर चले जाएगी। तो कहीं ना कहीं ये भी चीज़ बहुत आ, सही लगी मुझे कि जो भी इंफॉर्मेशन अगर आपको यहाँ पर गलत देखने को मिलती है तो ये ऑटो करेक्ट आप कह सकते हैं कि हो जाएगी और ये जो इन्फॉर्मेशन है ये ESIC डिपार्टमेंट में चली जाएगी और ESIC वाले से अप्रूवल करने के बाद जो है इनकी जो यहाँ पर गलत जो डिटेल्स डली गई थी वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं अब जो आधार का जो रिलेटेड जो डेटा है वो यहाँ पर फीच होगा और फेच होने के बाद आप देखेंगे कि डेटा जो है यहाँ पर कहीं ना कहीं जो भी गलत इन्फॉर्मेशन थी वो यहाँ पर अपडेट हो जाएगी। तो यहाँ पर अभी देख सकते हैं कि दर, इनका जो है हम जब सबमिट किया तो रेफरेंस नंबर जनरेट हो चुका है और पेंडिंग जो है वो अप्रूवल जो है उनकी अभी पेंडिंग चल रही है। तो अभी फ़िलहाल हम वेट करेंगे और आप वेट कर सकते हैं कुछ दिनों के लिए और उसके बाद जब आप यहाँ पर स्टेटस देखेंगे तो जो भी रेफरेंस नंबर है वो यहाँ पर आपका अप्रूव हो चुका होगा। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि जो फैमिली डिटेल्स जो हम दोबारा चेक करते हैं तो अभी जो उनके आधार का जो स्टेटस है वो पेंडिंग फॉर अप्रूवल आ रहा है। तो जब हम कुछ दिनों बाद लॉगिन करते हैं तो यहाँ पर एक दो दिन का वेट करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि जो इनका अभी जो स्टेटस है वो वेरीफाइड हो चुका है। तो आप इस अकॉर्डिंग अपने खुद का और अपनी फैमिली मेम्बर का जो आधार है वो ESIC के साथ लिंक कर सकते हैं। और आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और कई लोगों की क्वेरीज थी कि आप बिल्कुल प्रॉपर तरीके से वीडियोस बनाएं, तो मैंने प्रॉपर तरीके से वीडियो बनाया और आपको शायद अब की बार कोई क्वेरी नहीं रहेगी। तो आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।